नमस्कार साथियों, एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी आप लोगों को देने के लिए आया हूँ। लखनऊ के अंदर मात्र छः सौ रुपये से बारह सौ रुपये स्क्वायर फीट के बहुत सस्ते प्लॉट और जिस रेंज में आप लोग चाहें और जितने क्षेत्रफल के आप लोग चाहे चाहे 600 स्क्वायर फीट हो 800 हो 1000 हो, बहुत सस्ते दामों में लखनऊ के अंदर आप लोगों को मिल रहे हैं। जल्दी से अपना फ़ोन उठाइए और इस नंबर पे फ़ोन करिए जो डिस्प्ले हो रहा है, कहीं ये मौका आप लोगों के हाथ से छूट ना जाए और फिर आ, मौका अगर एक बार आप लोगों के हाथ से छूट गया तो बहुत सारी चीज़ें छूट जाएंगी। तो देर मत कीजिए, जल्दी से अपना फ़ोन उठाइए और इस नंबर पर संपर्क कीजिए। धन्यवाद। नमस्कार साथियों, मैं A.K.Siddharth और आप देख रहे हैं VIP news today. हमारे साथ में मौजूद हैं माननीय Ambika बिंद जी, जो मूल निवासी ट्रस्ट ऑफ इंडिया चलाते हैं और पहले भी आप इनको देख चुके हैं। बहुत सारे विषयों पर बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने अपनी बात रखी और समाज को एक संदेश और समझाने का प्रयास किया है। खैर, आज आप थंबनेल देख करके समझ ही गए होंगे किस विषय पर चर्चा होने वाली है। आज बहुत गंभीरता से हम लोग बहुत तरह तरह की जो है आ, भरम भ्रमिताएं फैली हुई हैं समाज में कि आरक्षण क्या है, आरक्षण से देश बर्बाद हुआ है। तो उस पर बात करने से पहले माननीय Ambika बिंद जी आपका स्वागत है। सबसे पहले हम चैनल के माध्यम से बताना चाहते हैं और आपसे पूछना चाहते हैं कि आप कैसे हैं?
हम ठीक हैं, पूरी तरह से स्वस्थ हैं और इस समय हम ऐसी कामना करते हैं लोग अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान दें, क्योंकि वातावरण में परिवर्तन हो रहा है और हम ऐसी अपेक्षा करते हैं कि जब लोग स्वस्थ होंगे तो देश स्वस्थ होगा।
जी। तो आज Ambika बिंद जी हम एक खास विषय पर आपसे जो है बातचीत करना चाहते हैं, आरक्षण को लेकर के। आपने देखा होगा कि आरक्षण को लेकर के भारत में तरह तरह की जो है एक भ्रम फैला हुआ है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आरक्षण से देश बर्बाद हुआ है और आरक्षण से देश गुलाम हो रहा है, रिजर्वेशन को ख़त्म कर देना चाहिए या रिजर्वेशन को आर्थिक आधार पर कर देना चाहिए। इस तरह की जो फैली हुई है चीज़ें, इससे समाज भ्रम में है कि वो डिसाइड नहीं कर पा रहा कि आरक्षण आखिर है क्या। तो सबसे पहले आप हमें यही बताइए कि आरक्षण क्या है और ये क्यों जरूरी है देश और देश के लोगों के लिए, समाज के लिए, और इससे क्या लाभ समाज को हो सकता है। आपने देखा माननीय मंत्री जी भी जो है बहुत लंबे समय से VIP party जो अध्यक्ष हैं, संस्थापक हैं, सुप्रीमो हैं mukesh sahani जी, वो भी रिजर्वेशन को लेकर के लगातार जो है संघर्ष कर रहे हैं और लोगों को आरक्षण समझ में नहीं आ रहा है। तो रिजर्वेशन क्या है, आप हम चाहेंगे कि आप उसको रखें और समाज को समझाने का प्रयास करें।
आरक्षण को समझने के लिए सबसे पहले हम बताना चाहेंगे कि आरक्षण का मतलब समाज में जो भ्रांति फैली है कि आरक्षण का मतलब नौकरी लोग समझते हैं और आरक्षण का मतलब वो ये नहीं समझ पाते हैं कि वास्तविकता क्या है।
जी।
तो मैं बताना चाहता हूँ कि इसका बैकग्राउंड देखेंगे तो इस देश के अंदर जो आरक्षण की व्यवस्था है वो संविधान में लागू है। ओबीसी के लिए आर्टिकल 340 है, एससी के लिए आर्टिकल 341 है और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए आर्टिकल 342 है। तो ये आरक्षण की जो व्यवस्था है यह भारतीय संविधान के अनुसार है और S C S T O B C के लिए जो आरक्षण की व्यवस्था संविधान में है वह विशेष तौर पे इनके लिए है। और आरक्षण मौलिक अधिकार है। मौलिक अधिकार का मतलब होता है कि वह अधिकार जिसका अपहरण न्यायपालिका भी ना कर सके, यानी न्यायपालिका अगर चाहे तो भी आरक्षण को खत्म नहीं कर सकती। मौलिक अधिकार ऐसा अधिकार है और मौलिक अधिकार के रूप में आरक्षण है। तो जाहिर सी बात है अगर आरक्षण मौलिक अधिकार है तो इससे सिद्ध हो जाता है कि आरक्षण उन लोगों के लिए है जो सोशली बैकवर्ड हैं, यानी सामाजिक पिछड़ापन जिन समाज के समाज में जिन जातियों या जिन वर्गों में सामाजिक पिछड़ापन है, जिन लोगों में एजुकेशनली यानी शैक्षणिक पिछड़ापन है, और तीसरा है कि अनटचेबिलिटी, तो यानी छुआछूत। ये जो ये बीमारियां, सामाजिक बीमारियां जानबूझ करके शासक वर्गों ने पैदा किया, इस बीमारी को समाप्त किए बगैर समाज को एक प्लेटफार्म पे नहीं लाया जा सकता है। इसका जीवन में तमाम अनुभव करने के बाद एहसास किया संविधान निर्माता डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने, तो उन्होंने देखा कि 26 जनवरी 1950 के पहले इस देश के अंदर तानाशाही का कानून लागू था मनुस्मृति के माध्यम से, लोगों को पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं था। लेकिन संविधान 26 जनवरी 1950 को जब लागू होगा तो उस समय इस देश के अंदर इक्वलिटी बिफोर लॉ यानी सबके लिए कानून समान होगा, ऐसा संविधान में प्रावधान है। तो उन्होंने सोचा कि जिन लोगों को सदियों से खदेड़ दिया गया समाज की मुख्यधारा से, और जिन लोगों ने समाज के चतुर्दिक क्षेत्रों पे कब्जा कर रखा है, जब सबके लिए कानून बराबर होगा तो पिछड़ा दलित आदिवासी जो सदियों से खदेड़ा गया है समाज की मुख्यधारा से, वह कैसे समानता के प्लेटफॉर्म पे आएगा। इसलिए आरक्षण का मतलब होता है रिप्रेजेंटेशन, प्रतिनिधित्व। और यह आरक्षण व्यक्ति के नाम पर नहीं है, आरक्षण जाति के नाम पर नहीं है, आरक्षण आर्थिक आधार पे नहीं है, आरक्षण बैकवर्डनेस के आधार पे है, पिछड़ेपन के आधार पे है, जिसमें सामाजिक पिछड़ापन है, जिसमें शैक्षणिक पिछड़ापन है, तो इसके आधार पे है। इसलिए आरक्षण अगर प्रतिनिधित्व है तो जैसे मान लीजिए शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल कास्ट में अगर 15% आरक्षण है तो क्यों है?
जी।
क्योंकि शेड्यूल कास्ट की पॉपुलेशन 15% है, जाति आधारित गिनती होती है, क्लियर है 15%, इसलिए 15% शेड्यूल कास्ट को है।
जी।
शेड्यूल ट्राइब्स की जाति आधारित गिनती होती है, साढ़े सात परसेंट पॉपुलेशन है, इसलिए साढ़े सात परसेंट उनका रिजर्वेशन है।
बिल्कुल।
ओबीसी की जाति आधारित गिनती नहीं होती है, पॉपुलेशन पता नहीं है, इसलिए ओबीसी का आज तक कंफर्म रिजर्वेशन नहीं है। कहने को 27% लागू हुआ, वो भी षड्यंत्र पूर्वक क्रीमी लेयर लगा के। जब एक संविधान है, एक देश है और एक प्रधानमंत्री है, तो संख्या के आधार पर आर्टिकल 341 और 342 के तहत अगर एससी एसटी को 15 और साढ़े सात परसेंट रिजर्वेशन है, तो उसी आर्टिकल 340 के तहत संख्या के आधार पे ओबीसी को भी तथाकथित बावन परसेंट रिजर्वेशन होना चाहिए, आरक्षण होना चाहिए, प्रतिनिधित्व होना चाहिए।
बिल्कुल।
प्रतिनिधित्व का मतलब भागीदारी है। जैसे 100 लोगों की नियुक्ति होनी है, 100 लोगों को सिलेक्ट करना है, सिलेक्शन 100 लोगों का करना है, तो भारत के अंदर जो सामाजिक संरचना है S C S T O B C minority, तो इसके आधार पे सभी वर्गों के लोगों का उसमें सिलेक्शन होना चाहिए, किसका कितना होना चाहिए, संख्या के अनुपात में होना चाहिए।
जी।
इसलिए यह प्रोविजन आया, आरक्षण इसलिए बनाया गया। अगर संख्या ओबीसी की बावन परसेंट है तो बावन सौ में ओबीसी होने चाहिए। अगर संख्या शेड्यूल कास्ट की पंद्रह परसेंट है तो उनके पंद्रह शेड्यूल कास्ट के होने चाहिए। साढ़े सात परसेंट शेड्यूल ट्राइब्स की पॉपुलेशन है तो साढ़े सात परसेंट शेड्यूल ट्राइब्स के लोग होने चाहिए। अगर माइनॉरिटी के साढ़े दस परसेंट पूरे ऑल ओवर इंडिया के स्तर पे है, बारह परसेंट है, पंद्रह परसेंट है, तो उनके भी उनकी संख्या के अनुपात में उनका प्रतिनिधित्व होना चाहिए। यानी सामाजिक वर्गों की भागीदारी को सुनिश्चित करने की ये जो व्यवस्था है उसे आरक्षण कहते हैं। आरक्षण का मतलब प्रतिनिधित्व, भागीदारी। जी।
तो देखिए, Ambika जी ने बहुत बेहतरीन तरीके से बताया है कि रिजर्वेशन क्या होता है और रिजर्वेशन की ज़रूरत क्यों है और रिजर्वेशन जाति के आधार पे या आर्थिक आधार पे इस तरह से नहीं होता है। आरक्षण जो है वो पिछड़ेपन के आधार पर, चाहे वो शैक्षिक हो या सामाजिक पिछड़ापन हो, अन्य प्रकार से जो है Ambika बिंद जी ने बताया है। Ambika जी, जो भारत में रिजर्वेशन है, वो रिजर्वेशन का विरोध करने वाले लोग भी यहाँ पर रहते हैं और जो विरोध करते हैं वो कहते हैं कि भारत के अलावा रिजर्वेशन कहीं नहीं है।
भारत के अलावा रिजर्वेशन कहीं लागू नहीं है, चाहे वो भारत हो, इंग्लैंड हो, अमेरिका हो। तो क्या आपके अनुसार रिजर्वेशन यूरोप, यूएसए में है तो किस तरह से है, अगर है भी तो?
दरअसल भारत के अंदर जो लोग आरक्षण का विरोध करते हैं, उन्हीं लोगों ने भारतीय समाज को यह भी बताया है कि गोबर में भगवान है, पत्थर में भगवान है, फोटो में भगवान है। तो भारत के लिए भारतीय समाज पत्थर, फोटो, गोबर को भगवान मान रहा है। और ऐसा बताने वाले जो लोग हैं वही चाहे कार्यपालिका हो, चाहे न्यायपालिका हो, चाहे मीडिया का क्षेत्र हो, ब्यूरोक्रेट्स हो, कोई भी जीवन का क्षेत्र है, उन सारे क्षेत्रों में उन्होंने कुंडली मार के कब्जा किए हुए हैं। तो इसलिए वो ऐसा समाज में प्रचारित करते हैं कि आरक्षण दुनिया में नहीं है, केवल भारत में है। इसलिए कुछ लोग इग्नोरेंस में, अज्ञानतावश उनको भी एहसास होता है, जो परंपरावादी लोग हैं, जो सुनी सुनाई को मान करके चलने वाले लोग हैं, ऐसे लोगों को लगता है कि वास्तव में आरक्षण दुनिया में नहीं होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर देखा जाए तो अमेरिका दुनिया की सुप्रीमो पावर है, सुप्रीम पावर है अमेरिका, जिसको बहुत सारा देश मानता है, लोग मानते हैं। सुप्रीम पावर अगर है अमेरिका, तो अमेरिका में भी जिस तरह की व्यवस्था है, वहाँ नस्ली लड़ाई है, नस्ल भेद है। जैसे भारत के अंदर जाति भेद है, वहाँ नस्ल भेद है, गोरे काले दो नस्ल है, श्वेत अश्वेत है।
हम्म।
भारत में छह हजार सात सौ तिरालीस जातियां हैं, हर जातियों में सात उपजातियां, बराबर सैंतालीस हजार दो सौ एक टुकड़ों में समाज जी रहा है। तो भारत में आरक्षण रिप्रेजेंटेशन रिप्रेजेंटेशन जो है, ये प्रतिनिधित्व जो है आर्टिकल के तहत है, कानूनन है। उसी तरीके से अमेरिका में भी है, लेकिन रूप उसका वहाँ दूसरा है। वहाँ अफर्मेटिव सिस्टम है। अफर्मेटिव सिस्टम क्या है? जैसे कि अगर कोई नियुक्ति आती है किसी भी डिपार्टमेंट में, तो वहाँ दो नस्ल है, गोरा और काला। तो गोरे लोगों को अवसर मिला, अगर काले लोगों को अवसर नहीं मिलेगा, केवल गोरे लोग ही वहाँ पे होंगे, तो हो सकता है कि उन गोरे लोगों के अंदर तानाशाही आ जाए और काले लोगों का दोहन शोषण करें।
बिल्कुल।
इसलिए वहाँ पे अफर्मेटिव सिस्टम लागू किया गया। अगर काले लोग शिक्षा से वंचित हैं तो उनको, जैसे भारत में पहले गेस मार्क होता था, जब बच्चा तैंतीस नंबर से कम पाता था तो उसको पास करने के लिए, थोड़ा पुश करने के लिए ग्रेस मार्क मिलता था।
हम्म।
वो उसकी एक निश्चित मर्यादा होती थी, वह ग्रेस मार्क जिस बच्चे को मिलता था वो पास हो जाता था। उसी तरीके से अमेरिका में अफर्मेटिव सिस्टम है। अफर्मेटिव सिस्टम के तहत कि जो काले नस्ल के लोग हैं, अगर उनमें हल्का फुल्का गोरे लोगों के बराबरी करने का टैलेंट नहीं है तो उनको ग्रेस मार्क उस, उनको काले समाज का प्रतिनिधित्व करने के लिए दिया जाता है, जिससे वे अपने समाज को भी मुख्य धारा में ला सके। तो वहाँ पे अफर्मेटिव सिस्टम है, अर्थात हमें जैसे इंडिया का आरक्षण है वैसे अमेरिका का अफर्मेटिव सिस्टम भी, जो वहाँ समाज से मुख्य धारा से कटे हुए लोग हैं, काटे गए लोग हैं, का ब्लैक नस्ल के लोग हैं, उन लोगों के लिए वहाँ अफर्मेटिव सिस्टम है।
जी।
जी, ये वहाँ भी है।
अच्छा, दूसरा अभी एक और रिजर्वेशन का मामला बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और भारत में तरह तरह के मुद्दे ला कर के लोगों को भटकाया जा रहा है। आपने
तो इस संबंध में भी हम आपको बताना चाहते हैं कि भारत के अंदर अभी लगभग दस पंद्रह दिन के अंदर बहुत बड़े पैमाने पे तमाम मुद्दे लाए गए लाए गए भारत में मुद्दे, जिसके तहत देश के अंदर तमाम दंगा फसाद हो रहे हैं, अभी भी हो रहे हैं, तनाव चल रहा है। सोशल मीडिया पे आप लोग देख रहे होंगे, S C S T O B C के लोग जो है कमेंट कर रहे हैं, माइनॉरिटी के लोग कमेंट कर रहे हैं, और ये दोनों लोग जो कमेंट कर रहे हैं, इन दोनों को पता नहीं है कि हम किस पे कमेंट कर रहे हैं और किसके इशारे पे कर रहे हैं, किसकी मानसिकता से कर रहे हैं। तो इसका जो बैकग्राउंड आप देखेंगे, अभी कुछ दिन पूर्व की घटना है कि जो लोग कहते हैं कि भारत के लोगों को यहाँ की सरकार नौकरी नहीं देती और यहाँ उनके मेरिट के आधार पे उनको वेतन नहीं मिलता, इसलिए लोग विदेश में भाग जाते हैं, जबकि सच्चाई ये नहीं है।
हम्म।
सच्चाई क्या है कि अमेरिका जैसे देश ने एशियन रिजर्वेशन लागू किया हुआ है।
हम्म।
जो एशियन डाइवर्सिटी है उसके तहत जो रिजर्वेशन है, उसके तहत जो भारत से लोग जाते हैं, चीन से लोग जाते हैं, जापान से लोग अमेरिका में जाते हैं, वहाँ पे उनको प्रतिनिधित्व मिलता है।
हम्म।
ये भी एक आरक्षण है। तो अब आरक्षण जो है, जो एशियन आरक्षण है, वह एशियाई देशों से जो लोग जा रहे हैं वह विशेष वर्ग के लिए ही नहीं है, वह पूरे देश के लोगों के लिए है। तो चाहे वो किसी भी वर्ग के, माने एशियाई देशों के किसी भी वर्ग के लोग हों, उनके लिए, सबके लिए समान रूप से है।
चाहे वो S C S T O B C के लोग हों,
तो वहाँ पे जो गूगल है, तो गूगल में एक तनुजा गुप्ता नाम की लेडी जो भारतीय नस्ल की हैं, पिछड़े समाज से आती हैं, वो वहाँ पे एम्प्लॉयमेंट करती हैं।
पिछड़े समाज से आते
तो उन्होंने गूगल का जो सेक्टर है, तो उसमें जो काम करने वाले एम्प्लॉयमेंट के लोग हैं, उन लोगों का अध्ययन किया और उनके, उन्होंने अध्ययन में पाया कि जो लोग भारत में आरक्षण का विरोध करते हैं और वही लोग एशियन रिजर्वेशन के नाम पर, एशियन डाइवर्सिटी के नाम पे गूगल जैसी संस्था में एक विशेष जाति वर्ग से आकर के पूरा कंट्रोलिंग कर रहे हैं।
या माइक्रोसॉफ्ट में।
जब यह उनको मिला या उन्होंने देखा तो उन्होंने इस पर बहस करने के लिए एक समारोह का आयोजन किया। उस समारोह में तमाम लोगों ने भागीदारी निभाई और उसमें एक्सपोज हुआ कि जो गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई जी, उनके इशारे पे हुआ।
जी।
बगैर उनके इशारे पे तो ऐसा नहीं हो सकता।
बिल्कुल।
इसका मतलब गूगल जो पूरे दुनिया का सार है, जो पूरे दुनिया जिस पे डिपेंड है आज के डेट में, डिजिटल युग में, वहाँ भी अगर ये बातें पैदा होती हैं, जातिवाद पैदा होता है, छुआछूत पैदा होता है, तो इसका मतलब वैश्विक स्तर पे इसको बढ़ावा मिलेगा और इससे पूरी देश में मानवता को खतरा पैदा होगा। तो उन्होंने इसको एक्सपोज करने जैसे ही करने का प्रयास किया तो पूरे उनको पता चला कि गूगल में लगभग भारत के 8000 विशेष जाति के लोग, सवर्ण तत्सम ऊंची जाति के लोग, ब्राह्मण वर्ग से लोग जो है एकाधिकार एशियन रिजर्वेशन के नाम पे लगे हुए हैं।
बिल्कुल। विशेष जाति के लोग।
तो उन्होंने इसकी शिकायत पिचाई जी से किया और लोगों ने, अमेरिका के लोगों ने इसको जो है ख़त्म करने के लिए मांगे उठाना शुरू किया। जैसे वहाँ पे तमाम सामाजिक परिवर्तन और जाति व्यवस्था निर्मूलन जैसी भावनाओं को समाप्त करने पे काम करने वाली इकाइयाँ, तमाम इकाइयाँ, जैसे दलित दीवा नाम की इकाई है, तो इन तमाम संगठनों के माध्यम से वहाँ पे आंदोलन शुरू होने लगे।
जी जी।
तो भारत में जो आरक्षण का विरोध करने वाले लोग हैं और अमेरिका में एशियन डाइवर्सिटी के नाम पे जाकर के कब्जा किए हुए है, तो उनको लगा कि अमेरिका की आग अगर इंडिया में पहुंच गई तो इंडिया में जो आरक्षण की लड़ाई चल रही है या खुलासा हो जाएगा और उन 8000 एम्प्लॉइयों को तत्काल गूगल से बाहर करना पड़ेगा और इंडिया में आरक्षण को 100% लागू करना होगा सोसाइटी कैटेगराइजेशन के आधार पे, सामाजिक संख्या के आधार पे।
खुलासा हो जाएगा।
इसलिए उन लोगों ने इसको दबाने का बड़े स्तर पे पैमाने पैमाने पे प्रयास किया। कैसे प्रयास किया, एक उदाहरण देता हूं। इस देश के अंदर आपको पता होगा कि गांधी जी के ऊपर जब तथाकथित आज़ादी का आंदोलन चल रहा था तो गांधी जी के ऊपर लगभग तेरह बार जान से मारने का हमला हुआ और अंग्रेजों ने बचाया।
जी। हम्म।
गांधी जी जिंदा रहे, मरने नहीं चाहिए, जबकि गांधी जी अंग्रेजों के विरोध में तथाकथित रूप से जो ऐसा लोग कहते हैं कि उन अंग्रेजों के विरोध में गांधी जी आंदोलन चला रहे थे, और गांधी जी को जब मारने का प्रयास किया गया, उनको कई बार उनके ऊपर हमले हुए, अंग्रेजों ने तेरह बार बचाया, मानवतावादी अंग्रेज थे। तो अब हुआ क्या कि जब देश आज़ाद हुआ, तथाकथित रूप में आज़ादी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत में मिली, आप देखेंगे कि लगभग उससे आज़ादी के ज़्यादा दिन, पाँच साल भी नहीं बीत पाया और गांधी जी का मर्डर कर दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो आरक्षण का विरोध करने वाले और एशियन डाइवर्सिटी के नाम पे गूगल में जॉब करने वाले जो लोग हैं, वही लोग उस समय भारत में आज़ादी का आंदोलन चला रहे थे। तो उनको, उनका मकसद था इस देश में अंग्रेजों के विरोध में मानसिकता तैयार करना और गांधी का इस्तेमाल करना। इसलिए जब आज़ाद हो गया, उनका मकसद देश पूरा हो गया, आज़ाद होने के बाद मकसद पूरा हुआ, तो गांधी की उनको आवश्यकता नहीं थी, गांधी की आवश्यकता नहीं थी। और उसी दौरान एक और संघर्ष चल रहा था देश के अंदर, पार्टीशन ऑफ इंडिया का, यानी ट्रांसफर ऑफ पावर, सत्ता हस्तांतरण, तथाकथित आज़ादी बाद में होती है, उसके साथ ही साथ में एक मुद्दा भारत का विभाजन का भी चल रहा था। आप देखेंगे 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को पाकिस्तान को तथाकथित आज़ादी मिलती है और 15 अगस्त सैंतालीस को भारत की मिलती है। एक दिन पहले पाकिस्तान लेता है। इसका भी एक कारण था, क्योंकि पाकिस्तान भारत का पार्टीशन जो हुआ वह गांधी जी की सहमति से हुआ और उसके तमाम दस्तावेज उपलब्ध हैं। आप what Gandhi and Congress have done touchable, have done for untouchable नाम की ग्रंथ को आप पढ़ेंगे, जिसको डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने लिखा है, उसमें सारी बातें आपको लिखित तौर पे उपलब्ध हैं। तो उसमें भारत के पार्टीशन पे चर्चा नहीं होनी चाहिए। अगर भारत के विभाजन पे चर्चा होगी तो मूल में गांधी और मूल में ये तत्सम ऊंची जाति जो विशेष जाति के लोग हैं जिन्होंने भारत में आरक्षण का विरोध कर रहे हैं और जो लोग एशियन डाइवर्सिटी के नाम पे जाकर के गूगल में सर्विस किए हुए हैं जाति विशेष के लोग, उन लोगों को लगा ऐसे लोग उसके बेस में शामिल हैं, भारत के विभाजन में ऐसे लोगों का हाथ है, इनकी कलाई खुलेगी, इसलिए इन लोगों ने सोचा ये राष्ट्रीय स्तर का मुद्दा बन गया है, चर्चा हो गया है भारत का विभाजन, इसलिए अगर इस मुद्दे को दबाना है तो राष्ट्रीय स्तर की नई चर्चा खड़ी करनी होगी। और उसके जस्ट तुरंत ही एक महीने का समय लेते हुए गांधी जी की हत्या कर दी जाती है। देश का विभाजन क्यों हुआ ये चर्चा बंद हो जाती है, गांधी जी की हत्या किसने किया ये चर्चा शुरू हो जाती है, उनके कलई खुलने से बच जाती है। दूसरा उदाहरण देना चाहता हूँ, इस देश के अंदर जब मंडल का आंदोलन चलता है, 16 नवंबर उन्नीस सौ बानवे को मंडल के का जो ये डिसीजन आया, मंडल कमीशन लागू होता है तो उस समय ओबीसी के आरक्षण का मामला था। जो ओबीसी का व्यक्ति आरक्षण का झंडा ढो, ब्राह्मणवाद का झंडा ढोता है और मंदिर के नाम पर, देवी देवता के नाम पे, धर्म के नाम पर, ब्राह्मणों के इशारे पे मरने और मारने के लिए तैयार होता है, उसके जब हक अधिकार की बात आती है तो उन लोगों ने सोचा कि अगर इन समाज के लोगों के, ओबीसी समाज के लोगों को आरक्षण मिल जाएगा, 16 नवंबर उन्नीस सौ बानवे को जो रिजर्वेशन लागू हो रहा है इसके प्रति ये जागरूक हो गए तो ये सर्विस में जाएंगे, प्रशासन में जाएंगे, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में जाएंगे और इनकी भागीदारी हो जाएगी, ये देश के हुक्मरान बनेंगे। इसलिए इनसे ही इनके अधिकार का विरोध कराया जाना चाहिए। बड़े पैमाने पे मंडल के विरोध में कमंडल का आंदोलन चल गया। 16 नवंबर उन्नीस सौ बानवे को मंडल का, मंडल कमीशन के तहत ओबीसी को रिजर्वेशन मिलता है। इसकी जागृति नहीं होनी चाहिए। ज़्यादा दिन समय ना लेते हुए मैक्सिमम तीन सप्ताह के अंदर 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद गिरा दिया। बाबरी मस्जिद नाम बाबरी मस्जिद, मैं आपको बताना चाहता हूँ, चाहता हूँ कि अगर कोई मंदिर है उसमें जिसकी मूर्ति होती है उसी के नाम से जानी जाती है, बनवाने वाले के नाम से मंदिर का नाम नहीं होता है नामकरण। जिस प्रतिमा को उसमें स्थापित किया जाता है उसी के नाम से मंदिर होती है। गणेश की मंदिर है तो गणेश की मंदिर, शंकर की मंदिर है तो शंकर की मंदिर, कृष्ण की मंदिर है तो कृष्ण की मंदिर, ऐसा आप देखते होंगे, व्यवहारिक तौर पे देखते होंगे। अब राम लाल ने बनवाया तो रामलाल की मंदिर है, श्यामलाल ने बनवाया तो श्यामलाल की मंदिर है, ऐसा तो नहीं है। उसी तरीके से हर मजहब में जो पवित्र स्थल जहाँ पे लोग अपनी प्रेयर करते हैं, बनवाने वाले के नाम से नहीं होता, लेकिन उस मस्जिद को कहा गया कि ये बाबरी मस्जिद है, हुमायूं मस्जिद नहीं है कोई, अकबर मस्जिद नहीं है कोई, शेर शाह सूरी मस्जिद नहीं है कोई, बाबरी मस्जिद कहा गया। और बाबरी मस्जिद के नाम पे राम मंदिर और बाबरी मस्जिद का झगड़ा लगाया गया, हिंदू मुस्लिम कराया गया, क्योंकि इनका एक मूल कारण होता है फसाद। तो उसी तरीके से फसाद करा करके इन लोगों ने मंडल के आंदोलन को कमंडल में बदल दिया। ओबीसी के लोग मंदिर मस्जिद के नाम पे हिंदू मुसलमान राइट करके आपस में लड़ गए, मर गए और वह मंडल की जागृति अधूरी रह गई। आज भी 27 परसेंट रिजर्वेशन पूरा नहीं हुआ, उसमें जो षड्यंत्र हुआ उसका पर्दाफाश नहीं हो पाया। पर्दाफाश हुआ लेकिन ओबीसी के लोगों के समझ में आज भी नहीं आया।
यानी मंडल को दबाने के लिए कमंडल का आंदोलन लाया। ठीक उसी तरीके से ये जो डाइवर्सिटी, ये जो एशियन डाइवर्सिटी है, एशियन रिजर्वेशन है और भारत में आरक्षण है, ये जो तमाम पॉलिटिकल पार्टियों द्वारा, सोशल संगठनों द्वारा अभी जाति आधारित गिनती का मामला नॉर्थ इंडिया में चल रहा है बड़े पैमाने पे, Bihar में आप देखो, Uttar Pradesh में देखो, सभी राजनीतिक दल एक हो रहे हैं। तो ये जो तमाम मुद्दे समाज हित में है S C S T O B C के, उन मुद्दों पे समाज का ध्रुवीकरण नहीं होना चाहिए। इसलिए इन लोगों ने प्लानिंग के तहत पृथ्वीराज चौहान फिल्म का विवाद खड़ा किया, इन्होंने मंदिर के लाउडस्पीकर का विवाद खड़ा किया, इन्होंने अभी भाजपा प्रवक्ता नूपुर शर्मा का विवाद खड़ा कर दिया।
बिल्कुल।
और जिसका रिजल्ट क्या देख रहे हैं, सोशल मीडिया पे आप देख रहे हैं कि जो S C S T O B C के लोग हैं, जब फसाद होता है तो ये अपने आप को हिंदू बन जाते हैं। हिंदू किसे कहते हैं? भारत में एक कॉन्सेप्ट है हिंदू का, जो मुस्लिम नहीं है वो हिंदू है, भले बौद्ध है उसको भी हिंदू कहते हैं, ईसाई है उसको भी हिंदू कहते हैं, सिख है उसको भी हिंदू कहते हैं, लिंगायत धर्म का मानने वाला उसको भी हिंदू कहते हैं। यानी जो मुस्लिम नहीं है वो हिंदू है। ऐसी मानसिकता समाज के अंदर इन आरक्षण के विरोधियों ने फैला रखी है।
जी।
तो उन लोगों ने क्या किया कि जब फसाद फसाद करना इनका मकसद नहीं होता है, फसाद के पीछे मकसद होता है। प्रवीण तोगड़िया ने मध्य प्रदेश में बयान दिया कि फसाद, हाँ, उसने बयान दिया था कि हिंदुओं की जागृति प्रतिक्रिया से होती है, या उसका अधूरा बयान था, पूरा क्या था? हिंदुओं की जागृति प्रतिक्रिया से होती है, ये इतना इतना उसने कहा था, पूरा था उसके जो छुपाया उसने आगे वो मैं बताना चाहता हूं, प्रतिक्रिया फसाद से होती है। हिंदुओं की जागृति प्रतिक्रिया से होती है और प्रतिक्रिया फसाद से होती है। यानी जब फसाद होगा तो समाज में प्रतिक्रिया होगी, जब प्रतिक्रिया होगी तब हिंदू हिंदुत्व की जागृति होगी। इसलिए इस देश के अंदर अभी ये जो सामयिक मुद्दे आए, पृथ्वीराज फिल्म का विवाद फसाद के तौर पे लाया गया,
फ़िल्म फ़िल्म फ्लॉप हो गई है, वो देख भी नहीं रहा है कोई।
आ चूंकि एक्सपोज हो गया ना इनका षड्यंत्र, सामाजिक सोशल संगठन जो चल रहे हैं, सामाजिक कार्यकर्ता अपने पसीने समाज में लगा रहे हैं, खून पसीने लगा रहे हैं, अब उनका सारा षड्यंत्र एक्सपोज हो गया। अब उनको भी पता हो गया कि मंदिर मस्जिद के नाम पे लोग गला कटाने आने वाले नहीं हैं, इसलिए वो बयानबाजी अब डायरेक्ट करवा रहे हैं। तो फिल्म के नाम पे करवा रहे हैं, उसके बाद धर्म के नाम पे करवा रहे हैं, बड़े बड़े राजनीतिक के सत्ताधारी पार्टी के नेताओं के माध्यम से करवा रहे हैं, तमाम इसके रूप बदल बदल के कर रहे हैं। तो इस देश के अंदर अभी गुजरात में चुनाव होने वाला है कुछ ही दिनों में, तो गुजरात चुनाव के पहले ये मानसिकता निर्माण कर रहे हैं हिंदू वर्सेस मुसलमान।
और हिंदू लोग S C S T O B C के लोग हिंदू चुनाव में बनते हैं। कब बनते हैं? जब इनका समर्थन सत्ताधारी को लेना होता है तो इनको हिंदू के नाम पे इकट्ठा करता है। क्यों? क्योंकि समाज में प्रचारित करता है। मुलायम सिंह यादव का नेता, मायावती चमारों की नेता, mukesh sahani केवटों का, मल्लाहों का नेता। लेकिन कोई मीडिया ये नहीं कहता अटल बिहारी वाजपेयी हिंदू जो है ब्राह्मणों का नेता, संजय गांधी ब्राह्मणों का नेता, सोनिया गांधी ब्राह्मणों की नेता, लाल कृष्ण आडवाणी ब्राह्मणों का नेता, मोदी ब्राह्मणों का फॉरवर्डों का नेता, वैश्यों का नेता, पूंजीपतियों का नेता, राजनाथ फॉरवर्डों का नेता। ऐसा नहीं कहती। क्यों कहती है? राजनाथ सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी, सोनिया गांधी हिंदुओं के नेता, उनको हिंदुओं का नेता बनाते हैं। अब हिंदू कौन है? अगर हिंदू के नाम पे S C S T O B C के जो लोग हैं वो बहुसंख्यक हो जाते हैं। पंद्रह परसेंट मुसलमान, तीन परसेंट लोग जो तीन परसेंट ब्राह्मण है, पंद्रह परसेंट मुसलमान को अल्पसंख्यक कहता है। क्यों कहता है? इसलिए कहता है कि खुद तीन परसेंट वाला पंद्रह परसेंट को अल्पसंख्यक कहता है। क्यों कहता है? कारण इसका है कि वो फसाद कराते हैं देश में। जब चुनाव आता है तो फसाद कराते हैं। जब फसाद होता है तो S C S T O B C के लोग हिंदू होते हैं। जब S C S T O B C के लोग हिंदू हो जाते हैं तो इनकी संख्या अस्सी नब्बे परसेंट हो जाती है। अस्सी पचासी नब्बे परसेंट जो S C S T O B C की समायोजित संख्या बनती है, उनकी संख्या में ब्राह्मण हिंदुत्व का खाल ओढ़ करके छिप जाता है, उनका नेतृत्व करता है, धर्म का ठेकेदार बन के बैठा है, इसलिए उनका नेता बनता है। अब पचासी के आगे पंद्रह परसेंट मुसलमान अल्पसंख्यक बन जाता है। अगर वो ब्राह्मण वर्सेस मुसलमान हो, ब्राह्मण वर्सेस मुसलमान हो, क्योंकि हिंदू ब्राह्मण ही है, हिंदू ब्राह्मण ही है, क्षत्रिय भी हिंदू नहीं है। अगर क्षत्रिय हिंदू होता तो शंकराचार्य क्षत्रियों को भी बनाया जाता।
बिल्कुल।
अगर हिंदू क्षत्रिय भी होता, वैश्य भी होता, मैं एस सी एस टी की बात ही अलग, इनकी तो बात ही अलग है, ये तो बहुत कोसों दूर है हिंदुत्व से।
अलग कर रहे हैं। बिल्कुल।
लेकिन अज्ञानता में अपने आप को जबरदस्ती मानते हैं, तो ऐसा उन लोगों ने योजना बना के फसाद कराते हैं अपने को बहुसंख्यक बनाने के लिए। अभी गुजरात का चुनाव सामने है, इसलिए सारा मामला चल रहा है। और देखा जाए तो S C S T O B C के जो लोग हैं वही इस देश के मूल निवासी हैं। जिन लोगों ने गोबर को भगवान नहीं माना, पत्थर को भगवान नहीं माना, छुआछूत जिनके साथ व्यवहार में लाया गया, उन लोगों ने अपने धर्म को बदल लिया, इस्लाम को कबूल किया। वहाँ एक थाली में रोजा खोलते हैं, एक साथ बैठ के नमाज पढ़ते हैं, भाईचारा का व्यवहार करते हैं। इस्लाम में जात पात, छुआछूत, भेदभाव, गैर बराबरी नहीं है। तो इधर ब्राह्मण धर्म में जिनको अपमान मिला, इस्लाम में उन्हों-, उनको सम्मान मिला।
तो अगर आपको एक जगह अपमान मिलता है, एक जगह सम्मान मिलता है, तो जाहिर सी बात है जहां आपको सम्मान मिलेगा आप वहां जाओगे ही जाओगे।
बिल्कुल।
यही कारण रहा कि भारत के अंदर ब्राह्मणवाद की वजह से धर्म परिवर्तन हुआ। S C S T O B C के लोगों ने धर्म परिवर्तन किया और जब S C S T O B C के लोगों ने धर्म परिवर्तन किया, माइनॉरिटी हुए, तो ब्राह्मणों को लगा कि अगर S C S T O B C के लोग धर्म परिवर्तन करके मुस्लिम बन जाएंगे, मुसलमान बन जाएंगे, तो उनमें भाईचारा स्थापित होगा, एकता कायम होगी और एकता से इनको खतरा है, इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए। परिवर्तन के बाद भी एकता नहीं होना चाहिए, इसलिए ब्राह्मणों ने भी धर्म परिवर्तन करके उधर सवर्ण मुसलमान बने।
तो इसका इसका हम्म,
यही कारण है, यही कारण है कि जिस तरह से मुगल काल में इन लोगों ने अपनी बहन बेटियां दे करके मुगल राजाओं को रिजर्वेशन 33% भागीदारी, 3% ब्राह्मणों ने 33% भागीदारी लिया था, आज भी वही ये लोगों ने फार्मूला अपना रखा है, केवल रूप है। इसको हमें जानने और समझने और समाज को समझाने की जरूरत है। इसलिए S C S T O B C के भाई जो माइनॉरिटी के लोग हैं, बैकवर्ड मुसलमान हैं, उनके सगे भाई हुए हैं, हैं, इसलिए इनको आपस में ये ब्राह्मण धर्म के ऊपर और इस्लाम के ऊपर कमेंट नहीं करना चाहिए, इनको आपस में भाईचारा बनाए रखना चाहिए। ये ब्राह्मणवादी षड्यंत्र है, ब्राह्मणों का षड्यंत्र है, बीजेपी आरएसएस का षड्यंत्र है। इन देश में जितना बवाल फसाद होगा, जितना हिंदुत्व भड़का भड़केगा, उतने बड़े पैमाने पे इनको समर्थन मिलेगा। इसलिए इन सारे चीज़ों से समाज को चैतन्य रहना चाहिए, इनके षड्यंत्रों को पर्दाफाश करने की ज़रूरत है। और हम निवेदन भी करते हैं देश के लोगों से कि S C S T O B C और इससे धर्म परिवर्तित मुस्लिम, सिख, बौद्ध, जैन, ईसाई को कि आप इन ब्राह्मणी षड्यंत्र से होशियार रहें, सावधान रहें। बगैर होशियारी सावधानी के देश में फसाद होगा। जब फसाद होगा तो मरने वाले भी यही S C S T O B C के लोग और इनसे धर्म परिवर्तित लोग होंगे, यानी कांटा से कांटा निकालने का कार्यक्रम इस देश में चल रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद Ambika जी, बहुत बढ़िया तरीके से आपने जो है रिजर्वेशन को एक्सप्लेन किया है और मुझे आशा और उम्मीद है कि समाज के लोगों को बहुत बढ़िया तरीके से समझ में भी आया होगा कि आरक्षण आखिर है क्या और किस तरह से आरक्षण समाज के लोग न समझ पाए और ना वो ले पाए इसका लाभ और न समाज में तरक्की हो सके। तरह तरह के मुद्दे ला करके उनको भटकाया जाता है और भटकाने वाले वही लोग हैं जो आरक्षण का भारत में विरोध करते हैं और रिजर्वेशन डाइवर्सिटी के नाम पर विदेशों में जाकर के नौकरियां कर रहे हैं और महीने का करोड़ों रुपया छाप रहे हैं। खैर, ये सब चीज़ें होती रहेंगी और आगे भी आप लोगों से मुलाकात होती रहेगी। अंत में सिर्फ एक छोटी सी बात आपको बताना चाहूँगा कि अभी दो महीने से आप लोग देख रहे होंगे कि भारत में किस तरह से ताजमहल को तेजो महल्ले बताया जा रहा है, मस्जिदों के अंदर शिवलिंग को ढूंढा जा रहा है, नुपुर शर्मा के माध्यम से तरह तरह के बयान दिए जा रहे हैं और दंगा फसाद कराने का पूरा चल रहा है और मस्जिदों में लाउड स्पीकर जो लगा है उस पर कह रहे हैं कि पांच टाइम जब नमाज करते हो तो बचे हुए टाइम में हनुमान चालीसा चलाओ। तो इस तरह के मुद्दे जो हैं, और इनके अलावा बॉलीवुड में जो राजतंत्र पर आधारित फिल्में बन रही, चाहे वो पद्मावत हो या पृथ्वीराज हो या बाहुबली हो या अजय देवगन जी की तानाजी हो, तमाम जो पिक्चरें बन रही हैं तो एक तरह से राजतंत्र या हिंदुत्व से कनेक्ट करने का जो मामला चलाया जा रहा है और ये सारा का सारा मामला इन लोगों का फेल होता हुआ नजर आ रहा है। डायरेक्ट अब ब्राह्मण यानी नुपुर शर्मा कौन है? ब्राह्मण है। तो कांशीराम साहब ने कहा था कि ब्राह्मण जिस समय सड़कों पे आकर के आंदोलन करेगा इसका मतलब उसकी कुर्सी खतरे में है। तो इन सब चीज़ों को आप समझिए। और फिलहाल आप लोगों को एक काम करना है कि जो लोग आरक्षण का यहाँ विरोध कर रहे हैं और विदेशों में जाकर के नौकरियां कर रहे हैं, सुंदर पिचाई जैसे लोग या माइक्रोसॉफ्ट में कार, काम करने वाले जो लोग हैं, फेसबुक में काम करने वाले जो, जो लोग हैं, यूट्यूब में काम करने वाले जो लोग हैं, वहाँ पर जातिवाद ना फैले। तो एक एक ट्वीट आप लोगों को करना है। आप फेसबुक, यूट्यूब या ट्विटर जहाँ पे भी करें, इसका समर्थन करिए, सपोर्ट करिए। और गूगल का सुंदर पिचाई का और आठ हज़ार एम्प्लॉयमेंट जो उन्होंने रखा है और जो असली हकदार थे उनको उनका हक मिलना चाहिए, ऐसा ना हो देश के अंदर। तो आप लोगों से हम मिलते रहेंगे। नमस्कार। आपको अपना जो है ट्वीट करना है। अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए मस्त रहिए, खुश रहिए और देखते रहिए VIP news today.